हाय एवरीवन, मैं हूँ शिवांगी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है classy bhava kitchen में।
तो फ्रेंड्स, आज बहुत दिनों बाद बटर स्कॉच केक बनाने जा रही हूँ मैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये मैं एक ऑर्डर पे बना रही थी जहाँ पे हमारे कस्टमर को चाहिए था एकदम ऑथेंटिक टेस्ट वाला बटर स्कॉच केक। इसीलिए मैं इसको बना रही हूँ होम स्टाइल, अपने पूरे ऑथेंटिक तरीके से, बिना अवन के, बिना एग के। घर पे ही प्रालीन बनाऊंगी, घर पे ही बटर स्कॉच सॉस बनाऊंगी, मतलब बाहर का कुछ नहीं खरीद के लाना है। And guys trust me, recipe आप ट्राई करके देख लीजिएगा, इतना अमेजिंग बटर स्कॉच केक बनेगा कि बेकरी से कहीं ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। जिसके लिए भी बनाएंगे ना, हमेशा आपसे ही केक खाने की डिमांड करेगा। इसको आपको कितने में सेल करना है, कैसे आपको एकदम अलग स्टाइल से इसको डेकोरेट करना है और कैसे इजी तरीके से एकदम बेस्ट बटर स्कॉच केक बनाना है, सब कुछ बताऊंगी इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं केक बनाना। तो गाइज़, सबसे पहले केक बनाने के लिए, क्योंकि मैं अवन में नहीं बना रही हूँ आज, इसलिए पतीला मैंने प्री हीटिंग के लिए रख लिया है गैस पे, एकदम धीमी आंच कर दी है। इस पे मैंने डाल लिया है एक वायर स्टैंड और ढक्कन से बंद करके अभी पतीले को हम प्री हीट होने देंगे करीब 10 मिनट के लिए। तो गाइज़ तब तक हम बना रहे हैं हमारे केक का बैटर। तो इसके लिए एक मिक्सिंग बोल में सबसे पहले मैं डाल रही हूँ करीब आधा कप और एक बड़ा चम्मच पिसी हुई शक्कर। इसमें मैंने डाला है एक तिहाई कप दही, एकदम गाढ़ा दही है गाइस, लेकिन फ्रेश है ये, खट्टा नहीं है। एक चौथाई कप ऑयल मैंने डाला है जिसमें कोई शार्प स्मेल या टेस्ट नहीं है गाइस। साथ ही गया है इसमें एक चौथाई कप दूध और अभी मैंने बटर स्कॉच एसेंस लिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, बटर स्कॉच केक बिना बटर स्कॉच एसेंस के नहीं बन पाता है। हाँ, अगर आप चाहें तो ऑयल की जगह पे मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं, बट गाइस रियल टेस्ट जो है ना वो बटर स्कॉच एसेंस से ही आता है एक्चुअली स्पॉन्ज में। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच बटर स्कॉच एसेंस भी डाल लिया है। अब सारी लिक्विड इंग्रेडिएंट्स को हमने बिल्कुल अच्छे तरीके से साथ में मिक्स किया है तब तक के लिए जब तक कि इसमें शक्कर एकदम अच्छे से घुल नहीं जाती। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप प्रीमिक्स से ये वाला केक स्पॉन्ज बनाना चाहते हैं तो 200 ग्राम नॉर्मल जो बेसिक वनीला केक स्पॉन्ज का प्रीमिक्स आता है ना, उसमें तीन बड़ा चम्मच ऑयल डालिएगा और आधा कप और करीब तीन बड़ा चम्मच पानी डाल करके स्मूथ बैटर बना लीजिएगा। लास्ट में एक छोटा चम्मच बटर स्कॉच एसेंस भी ऐड कीजिएगा और आपका बैटर बन के तैयार हो जाएगा। तो अभी बोल में हम रख रहे हैं छन्नी, इसमें हम डालेंगे तीन चौथाई कप मैदा, करीब 110 ग्राम मैदा होगी ये, तीन या दो बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर। और गाइस मिल्क पाउडर नहीं तो स्किप कर सकते हैं, बट डालेंगे तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। साथ ही जाएगी इसमें तीन चौथाई छोटा चम्मच यानी कि तीन चौथाई टीस्पून बेकिंग पाउडर और एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा। ये सारी ड्राई इंग्रेडिएंट्स आपने छान लेनी है बोल में और उसके बाद ड्राई इंग्रेडिएंट्स और वेट इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करके एकदम स्मूथ और लम्प फ्री बैटर बना करके तैयार कर लेना है।
तो देखिए गाइस, बिल्कुल बढ़िया सा हमारा बैटर तैयार हो गया है। और अभी आ, मैंने एक केक टिन लिया हुआ है छः इंच का और इसको मैंने लाइन कर लिया है इको बेक से। इससे क्या होगा, केक आसानी से निकल आएगा। इको बेक रीयूजेबल और यूज़र फ्रेंडली होता है, आसान इसको यूज़ करना। केक बैटर ट्रांसफ़र करके हल्का सा टैप किया ताकि बराबर हो जाए। फिर अभी तक प्री हीट हो चुका है हमारा पतीला, तो केक बैटर को हमने पतीले में जा कर के ट्रांसफ़र कर लिया है। वापस ढक्कन लगाया पतीले का, आँच एकदम मैंने धीमी कर दी और अभी करीब 40 टू 45 मिनट्स के लिए इस केक को हम बेक होने देंगे। अगर आप अवन में बेक करना चाहते हैं तो 160 डिग्री पे प्री हीटेड अवन पे आप करीब 35 मिनट्स के लिए इस केक को बेक कर लें। तो गाइज़ करीब 40 मिनट्स हुए हैं और जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया फूला है केक और मैंने टूथपिक सेंटर में प्रिक करके चेक करी है तो बिल्कुल क्लीन बाहर आई, हमारा केक मतलब बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुका है। तो इस केक को, टिन को हम बाहर निकाल करके पतीले से सबसे पहले एकदम अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। तो फ्रेंड्स, जब तक हो रहा है केक ठंडा तब तक सबसे पहले हम बनाएंगे बटर स्कॉच सॉस। तो गाइज़ ये बाज़ार में भी अवेलेबल होता है, बट इसका टेस्ट जब आप घर पे बनाते हैं ना, बाज़ार वाले बटर स्कॉच सॉस से कहीं ज़्यादा अच्छा आता है। तो इसके लिए सबसे पहले एक तिहाई कप शक्कर मैंने डाली है एक पैन में, आंच को मीडियम किया और सबसे पहले हम शक्कर को इसी तरीके से मेल्ट होने देंगे, यानी कि कैरमलाइज होने देंगे पैन में। और गाइस जब ये हल्की हल्की मेल्ट हो जाती है ना आसपास, उसके बाद ही इसे चलाएगा, बीच में मत चलाएगा, अदरवाइज़ ये चिपक जाएगी स्पैचुला में और फिर वो निकलेगी नहीं और उसके दाने आपके Caramel Sauce में आने लगेंगे। और ये देखिए जैसे ही शक्कर बिल्कुल अच्छे तरीके से मेल्ट हो गई है, इसमें कोई दाने वगैरह नहीं बचे हैं। मैंने यहाँ पे ली हुई है आधा कप अमूल क्रीम, जो अमूल फ्रेश क्रीम आती है ना गाइस, उसी को मैंने हल्का सा मिक्स कर लिया था साथ में ताकि वो एकदम स्मूथ हो जाए, और उसको मैंने डाल दिया है कैरामलाइज हुई हुई शक्कर में। और जैसे ही मैंने डाला, ये देखिए कितनी तेज़ धुआं निकला है, तो मैंने अभी गैस बंद कर दी है। पहले साथ में इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है और जैसे ही एक सार हो गए हैं ये मिल करके, मैंने फिर से गैस ऑन की है, आंच धीमी की है। और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई कप अमूल बटर, जो प्लेन सॉल्टेड बटर आता है ना, वही वाला है ये बटर। और इसको भी मैंने मिक्स करना शुरू किया। और ये देखिएगा इस बटर स्कॉच सॉस हमारा बनके बिल्कुल बढ़िया तैयार है। आ, करीब आधा चम्मच से थोड़ा सा कम ही होगा। आ, ये बटर स्कॉच एसेंस डाल दिया है सॉस में और हमारा परफेक्ट सॉस बनके तैयार हो चुका है। तो गाइस बड़े सारे फ्रेंड्स पूछते हैं क्या वो व्हिपिंग क्रीम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं अमूल क्रीम की जगह? तो गाइस आप यूज़ कर सकते हैं whipping cream just in case, but उसमें इतना क्रीमी टेस्ट नहीं आएगा जितना कि फ्रेश क्रीम में आता है। तो गाइस अभी हम बनाएंगे praline हमारे बटर स्कॉच केक के लिए। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने एक तिहाई कप शक्कर डाल दी है पैन में और अगेन हमें इसको दोबारा डिज़ोल्व होने देना है, यानी कि मेल्ट होने देना है, कैरेमलाइज होने देना है। हल्का सा मेल्ट होती है, हमने ये देखिए इसको चलाया और जब ये मेल्ट हो रही है इसी बीच में यहाँ पे मैंने यूनी रैप लेकर के डाल लिया है प्लेट के ऊपर और अभी तक हमारी शक्कर एकदम स्मूथ कैरमलाइज हो चुकी है। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल ज़रा सा बेकिंग सोडा यहाँ पे डाला है।
ऐसा मैंने इसलिए किया ताकि ये लाइट हो जाए थोड़ा सा कलर इसका। और गाइज़ ज़रा सा भी ज़्यादा मत डालिएगा ये सोडा, अदरवाइज़ इस प्रालिन का टेस्ट कड़वा हो जाएगा। आप चाहें तो सोडा डालना स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन डालना आपको बहुत ही कम है, राइट। एक आधा चुटकी मान लीजिए। <laughs> तो अभी यहाँ पे मैंने लिए हुए हैं चॉप किए हुए आधा कप बादाम, और आप चाहें तो काजू पिस्ते वगैरह भी साथ में ले सकते हैं। मैंने केवल बादाम लिए हैं, इसको मैंने डाला है। सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से कोट कर लिया और उसके बाद मैंने एक बड़ा चम्मच बटर इसमें डाला है। बटर को मेल्ट करके मिक्स करके ये देखिए प्रालिन तैयार है। तो इसको ले जा कर के मैंने डाल लिया है पार्चमेंट पेपर के ऊपर, हल्का सा लेफ़्ट राइट घुमाया ताकि ये थोड़ा सा फैल जाए, मोटा मोटा ना रहे परत इसका। और अभी इसको हमने एकदम अच्छे से ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। तो गाइज़ यहाँ पर ना ये जो प्रालिन मैंने बनाया था ये थोड़ा सा बच गया था, तो आप चाहें तो थोड़ा कम प्रालिन भी बना सकते हैं। तो गाइज़ अगर मार्केट की बात करें तो बटर स्कॉच चंक्स मिलते हैं इस तरह के प्रालिन की जगह पे। और गाइज़ अगर आप होम मेड ये प्रालिन टेस्ट करें और मार्केट वाला बटर स्कॉच चंक, तो आप खुद ही पाएंगे कि इनका टेस्ट ज़्यादा बेटर होता है होम मेड वाले का। तो ये देखिए अभी तक बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया प्रालिन भी और एकदम पट्टी की तरह बन गया ये। <laughs> तो मैंने इसको थोड़ा थोड़ा तोड़ करके छोटे पोर्शंस में डिवाइड किया। उसके बाद आप किसी भी बेलन की हेल्प से या फिर इस तरीके के जो क्रशर आता है ना उसकी हेल्प से आपको इसने इसको ना छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लेना है। तो ये देखिए मैं कूट कूट के इसे तोड़ ले रही हूँ <laughs> और ये देखिए काफ़ी छोटे-छोटे टुकड़े हो गए इसके। मतलब इतने छोटे होने चाहिए कि इनका बाइट आए आपके माउथ में जब आप खाएं ये केक। तो तो चलिए अभी तक हमारा केक भी बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो इसको हमने निकाल लिया है केक टिन से और बहुत ही फ्लफ़ी केक बन के हमारा तैयार हुआ है गाइस। तो अभी मैं आपको बताती हूँ कि परफेक्ट लेयर्स आपको कैसे करनी है केक की। तो इसके लिए देखिए नाइफ़ की हेल्प से सबसे पहले मैंने केक के चारों तरफ निशान लगा लिए हैं दो, क्योंकि हम तीन पोर्शंस में डिवाइड कर रहे हैं। अभी मैंने एक नॉर्मल धागा लिया है, रील जो आती है धागा, सिलने वाला धागा, और उसको मैंने फंसा लिया है इसी निशान पे, सबसे पहले ऊपर वाले पे, और जो दोनों एंड्स होते हैं धागे के उनको पकड़ के अपनी तरफ खींच लिया और ये देखिए बिल्कुल स्मूथ लेयर कट के आ गई है केक की। और साथ ही गाइस आप देख सकते हैं कितना फ्लफ़ी, जालीदार, एकदम लाइट केक हमारा बन के रेडी हुआ है। तो गाइस इसी तरीके से तीनों लेयर्स हमने केक की कट कर ली, इनको अभी के लिए साइड रख दिया है। और फ्रेंड्स अभी मैंने ली है एक कप एकदम ठंडी व्हिपिंग क्रीम और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच बटरस्कॉच एसेंस, गाइस अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए इसको। <laughs> और साथ ही में हमने इसको व्हिप करना है क्रीम को तब तक के लिए जब तक कि एकदम अच्छे से स्टिफ पीक्स नहीं बनने इसमें शुरू हो जाते। तो ये देखिए गाइस दो तीन मिनट की व्हिपिंग के बाद इसमें अच्छे पीक्स बन रहे हैं। जस्ट that ध्यान रखिएगा कि आपकी व्हिपिंग क्रीम में आइस क्रिस्टल्स ना हो कोई भी। और तभी गाइस मुझे अचानक से याद आया, अरे बटर स्कॉच केक है, इसमें थोड़ा सा बटर का कलर तो होना चाहिए, यानी कि लाइट येलो। तो मैंने एक drop yellow gel food colour add किया है, फिर से इसको एक बार व्हिप कर लिया पाँच दस सेकेंड के लिए। और ये देखिए परफेक्ट एकदम पेस्टल शेड का बटर शेड का हमारी क्रीम बनके रेडी हो चुकी है। तो शुरू करेंगे हम फ्रॉस्टिंग और इसके लिए सबसे पहले मैंने केक बोर्ड पे लगा ली है थोड़ी सी हमारी बटर स्कॉच क्रीम। इस पे रखा है हमने पहली लेयर केक की और इसको हम मॉइस्ट कर रहे हैं शुगर सिरप यानी कि मीठे पानी से। तो दो चम्मच शक्कर को मैंने एक चौथाई कप पानी में करीब घोल लिया था, उससे हम मॉइस्ट कर रहे हैं केक को। अब इसके ऊपर हम रख रहे हैं बटर स्कॉच क्रीम और इसको फैलाने के बाद गाइस इसके ऊपर हम लगा रहे हैं बटर स्कॉच सॉस जो कि अभी तक बिल्कुल अच्छे तरीके से ठंडा हो चुका है और इसको भी हमने फैला दिया है। इसके ऊपर जो प्रालीन हमने क्रश करके रखा था उसको अच्छी तरीके से फैला दिया। बट ध्यान आपको ये रखना है, जितना ज़्यादा प्रालीन और सॉस आप यूज़ करेंगे आपके बटर स्कॉच केक का वेट उतना बढ़ता चला जाएगा। जैसे कि गाइज़ मैंने आधा केजी के हिसाब से बनाना तो शुरू किया था केक, लेकिन मैंने यहाँ काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ये सॉस और प्रालीन वगैरह यूज़ कर दिया। I am very sure आधा के जी से ज़्यादा चला जाएगा इसका वेट। और अभी फिर हमने सेकेंड लेयर केक की रखी है, इस पर भी हमने शुगर सिरप लगाया, क्रीम लगाई है, फिर से इसमें बटरस्कॉच सॉस, प्रालीन, फिर से फाइनल लेयर रखेंगे हम क्रीम की। और उसके बाद मॉइस्ट करके हम केक की सबसे पहले क्रम कोटिंग करेंगे और उसके बाद हम फाइनली इसमें क्रीम अप्लाई करेंगे। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको ये बताती चलूँ कि अभी जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ना, ये एकदम ऑथेंटिक रेसिपी है बटर स्कॉच केक की। Guys I am telling you and ये वाला केक अगर आपने सही से बना करके कभी भी अपने कस्टमर को दे दिया या किसी को गिफ्ट कर दिया, ट्रस्ट मी गाइज, हर बार जब उन्हें बटर स्कॉच केक खाने का मन होगा ना, वो आपसे ही बनवाएंगे। जब आपके पास ऐसे कोई ऑर्डर आए ना, तो आप बिल्कुल स्पेशल रेसिपी बना के दो, ताकि मतलब एक उस रेसिपी के लिए ना बस आपका नाम ही फेमस हो जाए। तो ये देखिए बातों बातों में टॉप लेयर केक की हमने रख ली है और अभी इसको क्रम कोट करने के बाद फाइनल क्रीम अप्लाई कर ली है और केक की साइड्स पे मैंने स्मूथ कर दिया है इसको केक स्क्रैपर से और टॉप को हल्का हल्का स्मूथ कर दिया है स्पैचुला की हेल्प से। तो गाइस अभी मैंने प्लेट पे रख लिया है केक को और ऐसा मैंने इसलिए किया है क्योंकि केक की साइड्स पे हम चिपकाने जा रहे हैं प्रालीन क्रश किया हुआ। जी हाँ फ्रेंड्स, और आप सिंपली इसको ना एक तरीके से स्प्रिंकल करते चले जाइए साइड्स पे और ये थोड़ा थोड़ा चिपकता चला जाएगा। उसके बाद में जो नीचे गिरा हुआ केक बोर्ड पे प्रालीन, उसको आप एक स्पैचुला या फिर मैं तो ये केक स्क्रैपर ही ले रही हूँ, इसी की हेल्प से आप चिपका लीजिए केक के साइड्स पे। अभी जो बचा हुआ हमारा Caramel Sauce था उसको मैंने फिल कर लिया है एक पाइपिंग बैग में और उसको बस सिंपली मैं केक के टॉप पे पूरा डाल ले रही हूँ और उसके बाद हमने एक स्पैचुला की हेल्प से इसको स्मूथली फैला भी लेना है। तो गाइज़ एकदम किनारे तक मत लाइएगा, इसे नीचे नहीं बहना चाहिए। और उसके बाद जो हमारी बटर स्कॉच क्रीम बची थी उसके थोड़े से पोर्शन में मैंने एक drop yellow gel food colour और ऐड किया है, हल्का सा रफली सा मिक्स किया ताकि हल्का सा डार्कर शेड येलो का आ जाए। और उसके बाद ओपन स्टार शेप नोज़ल वाले पाइपिंग बैग में फिल कर लिया है और इससे हम वीडियो में दिखाए गए तरीके से बहुत सिंपल सा बॉर्डर सबसे पहले तो केक के टॉप के साइड्स पे बना ले रहे हैं एंड लाइक this.
तो गाइज़ अभी मैंने यही येलो वाली क्रीम को फिल कर लिया है एक छोटे रोज़ पेटल वाले नोज़ल में और साथ ही मैंने स्क्यूअर ले लिया है एक टूथपिक जिसे आप बोल सकते हैं। और आप तो जानते हैं गाइज़ मैं ये वाला जो रोज़ बनाती हूँ, आप में से बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स बताते हैं उनको बहुत पसंद आता है ये वाला। <laughs> तो ये देखिए मैं बटन रोज़ यानी कि जिसे चाइनीज़ रोज़ कहते हैं बहुत जगहों पे, वो बनाना शुरू किया मैंने। तो बॉटम में मैंने एक स्वॉल सा बनाया और उसके आसपास मैंने पेटल्स बनानी शुरू की, एक के ऊपर से दूसरी फिर तीसरी और छोटा सा एक रोज़ बना करके तैयार कर लिया है हमने। उसके बाद ले जा कर के सिंपली आपको प्लेस कर देना है इसको केक के सेंटर पे और स्क्यूअर को बाहर निकाल लीजिएगा, बड़े आराम से अपने आप ही रोज़ सेट हो जाएगा। और बिल्कुल सेम तरीके से गाइज मैंने चार रोज़ेस बना करके रख लिए हैं सबसे पहले सेंटर पे और उसके बाद एक छोटा सा रोज़ और बना करके मैंने इन चारों रोज़ेस के ऊपर प्लेस कर लिया है। थोड़ी सी बची हुई एकदम डार्क कलर की ग्रीन क्रीम मेरे पास रखी हुई थी और इसलिए मैंने बिल्कुल छोटी छोटी सी पत्तियां जैसी बना ली हैं इन रोज़ेस के बुके यानी कि गुच्छे के आसपास। और जैसे हमने केक के टॉप पे बनाया था बॉर्डर, सेम तरीके से केक के बॉटम पे भी हमने बॉर्डर से बना दिया है येलो। और केक टॉप के बटरस्कॉच सॉस के ऊपर मैंने थोड़ी से सिल्वर स्प्रिंकलर्स भी डाल लिए हैं। And look at this friends, हमारा एकदम परफेक्ट बटरस्कॉच केक बनके तैयार हो चुका है। सब कुछ होममेड है, लेकिन लुक में, टेस्ट में बेकरी वाले बटरस्कॉच केक से कहीं बढ़कर है। और गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं वेट है इसका 775 ग्राम इस केक बोर्ड को मिला करके। और जैसे कि मैंने आपको बताया था केक का वेट थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है अभी, तो गाइज़ आप मेरी वाली ये गलती ना करें। और गाइज़ इस वाले केक के लिए मैंने कस्टमर से चार्ज किए थे five hundred and fifty rupees. Thank you so much for watching. Happy cooking.